नमस्कार, बहुजन टीवी देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ पूजा और इस वक्त हम प्रियागराज में हैं, चुनावी सर्वे कर रहे हैं जमीनी हकीकत लगातार आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और यूपी में काबा और यूपी के हाल काबा ये आप तक पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं तो इसी कड़ी में इस वक्त हम हैं शहर उत्तरी विधान सभा प्रियागराज में जहां से हम आपको दिखाएंगे कि असली विकास कहां तक है और कितना है यहां योगी अधितिनात के दावे धरातल पे कैसे हैं और उनका स्वरूप कैसा है इन सभी चीजों पर बात करने और सारी जो स्थितियां है वो आपको दिखाने के लिए हमारे साथ इस वक्त है निक्की कुमारी जी जो कि यहां राजापूर से पारशद है और इनके समर्थन में इनके मार्ग दर्शन में हम आपको इस पूरे इलाके का हाल दिखाएंगे और इनसे भी जानेंगे इनसे भी बात करेंगे क्योंकि खास तौर पे दो चीज़ें यहां मैं आपको बतादू जो खास है एक खास यह है कि स्विधान सभा सीट की अपनी एक खासियत यह है कि आज के समय में जहां धन बल और बाहुबल का राजनीती में सामराज्य है यह सीट इन सबसे अलग है यहां आज भी इन सबसे अलग लोगों को चुना जाता है जो प्रतिनिधी होते हैं वो इसके इतर होते हैं दूसरी खास बात जो इस वक्त महिला मेरे साथ खड़ी हैं यह अपने आप में खास हैं क्योंकि यह महज 18 साल की उमर में एक पारशत चुनके आई थी तो इन से भी बात करते हैं तो सबसे पहले तो आपका बहुत-बहुत स्वागत है निक्यी कुमारी क्योंकि आपने उस समय में जब लोगों को वोटिंग राइट्स मिलते हैं आप निकम पारशत बन गई यह बहुत-बड़ी अचीवमेंट है आपने आप में राजनीती में आना क्योंकि उस समय राजनीती की बच्चों को जादा समझ भी नहीं होती बच्चे ही कहे जाते हैं उस टाइम हम ऐसे में आप राजनीती में आ गई इसके बार में पहले तो बताईए पहले तो भहिया तयारी कर रहे थे तो महिला सीट होने के कारड सबने अपनी माता को खड़ा करना चाहा अपनी पत्नी को खड़ा करना चाहा लेकिन मेरी भहिया का सोच बहुत अलग था जो अपनी बहन को खड़ा किये तो उनको लगा कि आप छोटी सी उमर में ये जिम्मदारी निभा सकती है, कही न कहीं कुछ देखा होगा उन्होंने ऐसा हाँ क्योंकि मैं सुरू से मैं खेल में भी रही हूँ और भार भार भी गई थी मतब सबसे जैसे लड़कियों का दिमाग एक मतब अलग तरह का होता है, लड़कों के तरीके वैसा मेरा दिमाग था क्योंकि अभी विदान सभा के चुनाओ नस्दीक है, ऐसे में विकास के दावेल लगातार, खास तोर पे जो सत्ता धारी दल है, बीजेपी योग या दितरात की सरकार, वो कर रही है कि हमने पांच साल में इतना विकास दिया है, जितना बाकी पार्टिया नहीं दे पाई, चाहें वो रोजगार का शेत्र हो, चाहें वो सिक्षा का शेत्र हो, या आप धरातल पे साफ सफाई और बाकी बाते कर लीजे, तो मैं चाहूंगी कि पहले इन सब पे बात करने से पहले एक बार मैं आपके ओफिस को भी देखा दू लोगों को, क्यूंकि देखिए, आज के यहां दो से तीन लोग बैठ सकते हैं, अंदर आ जाईए, मैं आपको दिखाती हूं, बाबा साहिब की फोटो, जो उनकी मार्क दर्शन में जिस तरीके से काम करती है, निकिय कुमारी जी, शायद इसका प्रतीक है, बिल्कुल, और यह ओफिस है, यह एक चार पाई है, और दो कुर्सियां है, मतब मुश्किल से यहां पांच से शे लोग बैठ सकते हैं, बैठ सकते हैं, और ऐसे मैं अपनी मीटिंग्स करती हैं, काम करती हैं, तो कभी यह विचार नहीं है, कि कोई बड़ा ओफिस ले ले या कुछ, क्यूंकि मैं मिडल क्लास फैमिली से हूं, ज़ इसलिए मैं जो है, उसी में खुछ रहना जाता हूं, जब मिडल क्लास के ही होते हैं, लेकिन बाद में हाई-फाई हो जाते हैं, हो जाते हैं, लेकिन जिसको जैसे काम मिलता है, वैसे होता है, लेकिन हमको ज़्यादा काम नहीं मिलता है, पार्टी की विरोध जैसे, ऊबरू करा दीजे और इसके बाद यहां की जो रहने वाले निवासी हैं। उनसे भी बात करेंगे, उनका भी हाल जानेंगे. यहां पर जिस तरीके की विरादरी है, जो सामुदाइक समेकरन है, उस पर भी बात करेंगे. तो पहरे तो आप आपने साफ आखों से देख सकते हैं इसे किसी को बताने की तो खेर जरूरत ही नहीं है ये खुली नालियों में बहता विकास आप देख सकते हैं तो इस पर तो किसी को कुछ चर्चा करने की जरूरत ही नहीं है निकीशरी आगे चलते हैं और आप से जानते हैं ये सब ये हाल ऐसा मतलब कब से है जबसे ये गलिया बनी है तब से अई है ये ये नाला साफ हो रहा था तो ये तूट गया था नाला तोड़वा करके साब गया था तो मैं बार-बार लिख कर के दीओं निगम में लेकन आज कि ये गल्ली नहीं बनी है और थे इतनी बदबु का रही है क्योंकि यहां लोग रहते हैं और भीमारियों को ठीक है और ख्ट्रा जाता हो, क्योंकि जाती है समयकरन के लिहाद से भी सरकारों का ध्यान देर नहीं जाता होगा, क्योंकि योगी अधित्यनाथ अभी मुख्यमंत्री हैं, उनके दावे हैं, इन दावों के बीच चमचमाती सडके, लोग कह रहे हैं सडके बनवाई हैं, उन्होंने गंगा नदी म Tapi गया है कर देंदने जनका दों मीदान तक प्रशा। प्रक्रावी कृट को में लिए, भी एदिर होता है। तो यह भेद्भा होता है, बहुत होता है, इस तरीके का भेद्भा होता है, यहां इस वक्त विधायक कौन है, शाहर उत्री के विधायक है हर्सवरधन बाजपाई जी, इस पाटिसे हैं वो, भाजपा है, बताए यह मतलब भाजपा से पारशद है, कभी आए अधर गूमने, इस गल्ली में तो नहीं आए हैm यहाँ नहीं नहीं हुए हैं लेकिन वो यहाँ कभी दर्शन देने में आएंगे जो भार हो पर दो यहां आए हैं आप आतो इसमें कितना बदला हुआ हैं और नगर निगम में जॉइन्ड स्कूल हैं उसमें थोड़ा ध्यान दे दिया जाता है और वैसे तो सब प्राइबेट स्कूल है यहाँ पर अच्छा नहीं है ज्यादा अच्छा नहीं है मतलब और यह दलित बस्ती होने के कारण गंगा का किनारा होने के कारण यहां का विकास आज तक किसी भी विधायक ने चाहे वो कांग्रेश का रहा हो चाहे वो बीजेपी का रहा हो आज तक कभी भी हमारे इस छेत्र का विकास करने के लिए नहीं आया ओट के समय हमारे वोटरों को तरह तरह का प्लोवन देकर लालज देकर हमारे जो कम पढ़ी लिखे लोग हैं उन लोगों को धोका दे करके ओट तो ले लेते हैं लेकिन कभी भी विकास के नाम पर एक खंबा और एक गली की रोड इस पूरे राजापुर में पानी भर जाता है पूरा गंगा जी का महौल हो जाता है लोगों को आने जाने में तकलीफ होती है बड़ी बड़ी परेशानियों के बावजूद जब कोई बीमार पड़ जाए तो अपने पेसेंट को जहां दस मेट में हॉस्पिटल पहुचाना चाहिए तो गंटों लग जाते हैं उसको अंदर से बाहर आने में तब तक पेसेंट रास्ते में ही दम तोड़ देता है यही है भारतिय जन्ता पाल्टी का विकास बहुचन समाज पाल्टी की ये पारसद लाग प्रियास करने के बाद भी इस राज़ापुर की शमस्याओं से निजात दिलाना चाहती है बहुत प्रियास करती है इनका एक भाई है जितेंद्र कुमार शेरू ये भी बहुत संगर सील वेक्ती है हमेशा राज़ापुर के विकास के लिए प्रतन सील रहता है लेकिन यहां का बीजेपी का विधायक और बीजेपी की उत्तर प्रदेश की सरकार और मोदी जी का नारा सबका साथ सबका विकास तो ये हकीकत देखने के लिए आपको राज़ापुर में हमारी वहन पारसद निक्की कुमारी से अच्छा कोई नहीं हो सकता कि पूरे राज़ापुर की एक एक गलियों का निरच्छन आपको दिखा देंगी मेरे बोलने से कुछ नहीं होगा आप उस हकीकत को देखिए और पूरे देज विदेश की जनता को दिखाईए कि बीजेपी का सासन किस तरीके से विकास करने के लिए केवल दूरदर्सन के माध्यम से मेडिया के माध्यम से पत्राचार के माध्यम से हमारे भोले भाले मददात को चूतिया बना करके दोका दे करके ओट तो ले लेता है लेकिन हमारे छेतर का कभी विकास नहीं करता क्योंकि जादा तर यहां छोटी जातियां अपना निवास करती हैं वो कहते हैं कि छोटी जातियां को चूतिया बनाना तो हमें ओट के समय जब ओट का समय आए गया तो हम चूतिया बना लेंगे उनको बेवकूब बना देंगे टीवी के माध्यम से दूर दर्सन के माध्यम से किसी एक गली का विकास दिखा करके हम लोगों को बताएंगे कि तुमारे गलियों का विकास हो गया लेकिन जब धरातल पर कोई विक्ति आएगा तब यहां की हकीकत से ओगत होगा कि राजापुर में विकास यहां की सरकार ने क्या किया है यहां के विधायक ने क्या किया है पेपरों में तो बहुत दिखाया जाता है कि एक एक गली की विकास यात्रा निकाल रहे हैं गलीयों में बहुत विकास हो गया है और सारे तार एलेक्टिक के पोल आप को बिल्कुल लटकते नजर आएंगे यहां बहुत से जानवर इस गलियों से आते जाते हैं वो भी बारिस के समय खंबो में करंट आने के करण वो मर जाया करते हैं भारी नुक्षान होता है बच्चे जब स्कूल जाया करते हैं तो उनको भी यह भै लगा रहता है कि मेरा बच आल इस्तिती है आप अगर यह सामने गलियों का नजारा जब देखेंगे अंदर बहुत सी गलियां है गंगा नगर यह असोक नगर महु सरेया नेवादा यह राजापूर में आपका पूरा निरच्छन हमारी बहन निक्की कुमारी पारसत जो बहुजन समाज पार्टी की र लोगी सरकार को दिखाईए यहां की जनता को दिखाईए कि दलिद बस्तियों का विकास बीजेपी कभी नहीं कर सकती अगर एक मात्र पार्टी कोई कर सकती है तो वह बहुजन समाज पार्टी की बहन मायावती जी कर सकती है वही दल्तों की सच्ची हितैसी है बहन जी के आन वो कभी भी हमारी सच्चाई को नहीं दिखाते हैं लोगों तक आप से अनरोध है कि आप हमारे पूरे प्रदेश में एक एक गलियों में ये विकास देखिए कि योगी जी ने क्या मेरे बोलने से मत जाईए आप जब हकीकत देखिए और जनता को दिखाईए ताकि उनको पता चल सके कि बेहन जी के लिए जो सब्द मैंने बोले हैं वो सही है या नहीं बीजेपी कितना बोलती है और कितना करती है उसकी हकीकत भी सामने आजाएगी रोडे हम जब से जीते हैं तब से ना जाने कितनी बार लेटर पैट पे लिग करके देने के बावजूद भी आज तक ये रोडे नहीं बनी है यहाँ कोई कारवाई नहीं होती है नहीं यहाँ लोगों के लोगों के घर तक एन रास्तो तक भी नहीं आ जे turmeric ин हाज चाहिए भी पर उनसे ही बात करते हैं उनकी राए जानते आप यहीं के रहनेआजते हैं मैं जीते हम नाम में sister है तो सबसे पहले तो यह सवाल कि आपने अपनी बहन में ऐसी कौन सी खूबिया देखी कि आपको लगा अठारा साल की बच्ची को आप चुनाव लड़ा सकते हैं हुआ कि आपने चुनाव लड़ने के लिए इस्तिपाक ऐसा हुआ कि महिला सीट हो गई तो मैंने सुचा कि इसको लड़ाओं घर में तो मैंने सुचा कि कुछ मुझे राय भी दी है मारे सेनियर राय दी कि माताजी लड़ा तो अभी यह मच्ची है नहीं इसके परलब जानका हो सकता है मैंने का फिर इनको जो है चुनाव लड़न एक तयारी सुरू करो दी जब प्रश्मान चेंज हुआ इनको मैंने फ्रेंट पे ला दिया बैनक पोश्टर से हर चीज से लाया मैंने इनको प्रेंट पे जहां जा मैं गया इनको लेकर वही अधिकारी यह नहीं कहा कि अरे 21 साल की बच्ची है यह चुनाव लड़ेंगी कितना तुमारा में एज़े बिटा तो हम भी ने बताया इनका वी 21 साल दो महीन हुआ तब यह पाश्रत बन गई थी अपने वाट से अब बस यही चला मैटम अपनी मतलब अपनी माता जी को इसलिए नी चुनाव लड़ा है क्योंकि उनकी सिक्षा नहीं थी और अन्भव नहीं था और यह क्या यंग थी दौड़ भागू सकती थी हर चीज इनको कर सकती थी इसलिए इनको चुना थी क्योंकि जादोतर ऐसा होता है कि महिला सीट पर सिर्फ चेहरे चिपका दिये जाते हैं कि अच्छा यह महिला लड़ रही हैं बाकी तो हम कर लेंगे पर आपने इसके पीछे यह देखा कि वह काम कर सकती हैं हम भी साथ में लगे थे लगे हुए हैं और आगे भी लगे रहें कि आप लोगे सिर्वास से तो जनता आज शिर्वाद देती रही चुनाओं में तो सबसे पहले हम जरा आपने इलाके में जो भी लोग हैं जो विवस्ता है वो अच्छा वहिया से बात कर लेते हैं आपका ठेला है तो इसी गली में हमीश ठेला लगाते हैं या गूमते रहत कि योगी जी के राज में तो मतलब सबढस चमा चम है अगदम है तरह किराज में चमाचम है हम लोग को क्या की आटि मला एक घरा घूस दो पीना यह कुछ नहीं हुदी पिरें या ने 614,000,000 दिये 1.5 दो प्लुदार नहीं मिला हम को तो अभी तक आपको ठेला चलाथे पह तहीं तो worshिष् thấy ह obser eighty Aidan Cons रहा है लेकिन आप आप कमाना ऐसी कहते हैं यहां की जो हालत आप यहीं रहते हैं अभी में इना है लेकिन फुर रहते सेंडर तो फिर एक बात ये बताईए मुझे कि आप यहां घूमते हैं आपको जाधा पता होगा यहां क्योंकि कहा जाते हैं कि प्रसाशन बहुत सक्त है पुलीस विवस्था अच्छी हुई है योगी अधितिनाथ के राज में इस पर आपका क्या मानने यहां राजापुर में कुछ नहीं है आपको कोई दिखाता भी है इतना पारिष्टे उजाएगा आपका वोट किसको जाएगा आप वोट तो आभी देखो कहा जाएगा देखो जाएगा तो दिक्टत है इतनी सारी है तो कुछ सोच रहे होगे दिक्कत दूर करने के लिए कोई आए बज़ेपी ने तो किया नहीं है अब किसको वोट देंगे ह मुलाहीम संग को देंक इतना को परिशान है परेशान है इतनी महेंगाई क्या करेगा अच्छा अधिक्ट है क्या करेगा तो आपको लगता है कि मुलाहीम संग के सरकार में काम हुआ था हाँ उसमिंक्ता है खुआ है और अखिलेश आदव आपको लगता है कि अच्छे लगए हमको इसे लगे हमको साशन वापिस लाने अब एक पिकाजा जाते हैं कि उनके व्यवस्ता अची थी थी देखा जाएगा फिर उसके लिए तो भी आगे चलके फिल भी देखा जाएगा मालोग काहा कैसा क्ला है उसे योगी जी से संतुश नहीं है अब योगी जी में सक्वेश जीत नहीं है